एलो इस्टूडेंट्स तो क्लास त्री का मैस पर आने जा रहे हैं तो कैसे हैं आप लोग करते हैं आप लोग स्वश्चत होंगे को ना में प्रिकॉशन के साथ रहिए बहा जारा नहीं निकल लिए मास्क पहना पहनिए सैंटाइजर का यूज कीजिए ठीक है सबसे दूरी ब दिया हुआ है इसको मैच करना है किसके साथ 200 को क्या बोल सकते हैं देखिए इधर 200 है तो यह इसके साथ मैच होगा 245 यह किसके साथ मैच हो रहा है देखिए इधर 245 है अब देखिए 35, 48, 97, 194 यह क्या है numbers arrange in ascending order छोटे से बरा number जा रहा है यह कहाँ पे लिखा है number arrange in ascending order यहाँ पे पहला वाला पे पे लिखा हुए देखिए number arrange in ascending order फिर देखिए place value of digit 5 in the number 591 591 में place value क्या होगा 500 होगा 500 कहाँ पे हैं यहाँ पे है phase value of underlined digit in 592 phase value क्या होगा 592 का 9 का phase value क्या होगा 9 63 63 को कैसे लिख सकते हैं 610 plus 31 sum of the number 256 and is 306 256 के साथ क्या चीज़ आड करेंगे जो 306 हो जाएगा तो यह इसका मैच होगा यहां से इसे मैच करते हैं ठाट सा कंजिस्टेट हो रहा है ऐसे अब अब 800 प्लस 100 प्लस 00 प्लस 6 इसको कैसे लिख सकते हैं यह वाला है ठीक है देखें मैच हो गया इसे पाउस करके अपने कॉपी में मैच कर लीजिएगा यह रिवीजन एक्सरसाइज है ठीक है पाउस कर लीजिए वीडियो को चलिए अब आते हैं राइड़ नंबर नेम नंबर नेम बताना है यह पूरा कराएंगे फिर अगले वाले में जाएंगे राइड़ नंबर नेम बताना है देखें फाइब सेवेंटी टू इसको कैसे लिखेंगे दूसरा देखें क्या है इसको कैसे लिखेंगे 6189 140 क्या है 140 को कैसे लिखेंगे 140 दूसरे वाले को दिखें क्या लिखेंगे 8 100 63 ठीक है देख लिजए इसे अपने बुक पर नोट डाउन को लिजएगा अब फिर राइट नूमरेल्स वर्ड में दिया हुआ है वर्ड में दिया हुआ है इसे हमें नंबर में लिखना है 412 412 को कैसे लिखेंगे 651 651 651 824 824 962 962 अच्छा हम तो नंबर तूर लिख दिये हैं लेकिन कैसे हो राकार्स कैसे हैं इसको देखें पहले आप लोग लिख लिजए 900 बोला गया है 900 लिख दिजेगा फिर क्या बोला है 62 प्लस 62 लिख दिजए 900 में 62 को एड करेंगे तो कितना होगा 962 इसी तरह उप्पा आले को देखें 824 पहले क्या लिख दिजए 800 800 लिख दिजए फिर फ्लस 24 का दिजए तो हो गया 824 टाइम होगा है 1045 रबर का है रबर है अब देखें कलर दसे फिट लाज नंबर इन ग्रीन दो नंबर का पेर दिया हुआ है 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 उसमें से लाजर नंबर को शेड करना है ग्रीन से मेरे पास ग्रीन कलर नहीं है मैं pencil से हलका shade करूंगा आप लोग green color से shade की देगा तो यह मैं समझाने के लिए लिखा था इसे आपको book में नहीं लिखना है रब कर लीचे books and copy हमेशा neat and clean रहना चाहिए collect the shape with larger number in green तो 324 273 में larger number कौन सा है 324 इसको हलका सहसे आप लोग green कर दीज़ेगे बी number में देखे 863 और 902 में larger number कौन सा है बरा number कौन सा है 902 4 का C में देखिया 456 और 438 में larger number कौन सा 456 दी नमबर देखिये 896 और 899 में larger number कौन सा है 899 circle the smaller number अब इसमें circle करना है छोटे वाले नमबर को 436 और 500 में smaller number कौन सा है यह वाला 500 में 483 में smaller number यह वाला 400 और 382 में smaller number यह वाला 624 614 में smaller number यह वाला 728 847 में 728 848 20 में ठीक है तो इसे note दाउन कर लीजे अपने books में 436 smaller है 483 smaller है 4382 614 728 820 अब फिर आते हैं write the number in ascending order in the space given below अब ascending order में लिखना है ascending order means smallest to biggest तो सबसे पहले सबसे छोटा number इसमें से कौन सा है रिकिया सबसे छोटा नमबर 300 यह सबसे पहले लिखने पिर उसके बाद कौन सा आता है यह वाला 360 और उसके बाद कौन सा आता है 328 तीसरा फिर उसके बार कौन सा आएगा 352 चौथा फिर उसके बार ये पाच तो लिखिए 300 316 328 352 386 इसमें भी असेंडिंग ओर्डर में लिखना है तो सबसे छोटा नंबर कौन सा है 129 उसके बाद देखिए 1 के बाद पहला डिजिट 1 है उसके बाद पहला डिजिट 1 है 2 यह है उससे बढ़ा पहले वाले से अब 2 के बाद देखिए कौन सा बढ़ा नंबर है 4 है इता 3 इसके बाद कौन सा आएगा 5 है 4 फिर इसके बाद 681 5 तो एसेंडिंग ओर्डर में लिखना है देखिएं 129 257 468 532 661 ओके इसी तरह आप लोग यह दोनों भी कीजिएगा कुछ होमवक में रहना चाहिए यह दोनों आपके लिए होमवक रहेगा यह दोनों आप लोग कीजिएगा छोटे नंबर से बढ़ा नंबर में जाना है सबी कोई होमवक कीजिएगा और फोटो कीजिके मेरे वाट्सअप पे सेंड कीजिएगा वाट्सअप नंबर आप लोग पता है लिख दे रहा हूँ वाट्सअप नंबर लिखे है 7004841667 वाट्सअप पे मेसेज किया कीजिए राइट दा नंबर in descending order in the space given below descending order में नंबर लिखना है descending means बारे से छोटा सबसे बढ़ा कौन सा है 742, 748, 741, 40, 41 सबसे बढ़ा 48 है 1 एक नंबर में पहले यह लिखे है तो उसके बाद कौन सा आ रहा है उसके बाद 45 आएगा उसके बाद कौन सा आएगा उसके बाद 42 आएगा उसके बाद 41 आएगा उसके बाद 40 आएगा सबसे छोटा कहों सा है 40 जो सबसे पहले बड़े वाली को लिखते है क्या है 748 पिस 745 पिस 742 पिस 741 पिस 700 जाएगा ठीक है अब देखिए वापस यह भी है डिसेंडिंग तो सबसे बड़ा नमबर है 701 दिख रहा है फिर है 674 फिर 650 फिर 531 फिर 522 ठीक है बड़े से छोटा यहाँ पर देखिए लिखा है डिसेंडिंग मेंस बीगेश्टू प्रश्ष्मालेश्ट प्रश्ट अब यह चो कैस्डिक है यह आप लो होम थे जेगा ऊके यह वुफ टेजएगा अब इधा दीकिए प्लेल्यु एन फेस मेल्यु बताना है फोर का फोर के बाद देखिया एक डिजिट आता है सिक्स तो जितना डिट उटना जीरो पूट का रिए फोर के बाद आएगा एक डिजिट तो मतलब ठोल पहले लिखेगा जिस डिजिट के बाद है यह पूछ रहा है उसको लिखे है अब उसके बाद किन्ना डिजिट है एक डिजिट है तो तोटना जी्रों दे रही है टू के बार किना डिजिट है पहले जो डिजिट पुछा जा रहा है उसको लिखिए है टू के बार दो डिजिट है एक है एक है एक है नाइट तो जितना डिजिट है उतना जीरो दे रिजिट है वन के बार किना डिजिट है दो एक है फोर एक है फाइब तो पहले वन तो सिर्फ 4 लिख दीजाए, 2 के बारे में पूछा जा रहा है, सिर्फ 2 लिख दीजाए, 1 के बारे में 1, 7 के बारे में 7, अब इदा complete the grid करना, इसा सिर्फ complete करना, इसा 960, इसा complete the grid है, 960 है, 961, 962, इसको fill up करना, 963, 964, 965, 966, 967, 967, 968, 969, यह हो गया, 970, ऐसे करके complete करना, इसा, 971, 972, 973, 974, 975, 976, 977, 978, 979, 980, 981, 982, 983, 984, 985, 986, 987, 988, 989, इसा 990, 991, 992, 993, 994, 995, 996, 997, 998 हो गया तो देखिए exercise 1 पूरा complete हो चुका है पूरा complete हो चुका देखिए शुरू से चालू किया match the following हम कराए match the following के बाद question number 2 कराए question number 3 कराए 4 कराए 5 कराए 5 देखिए 5 भी कराए 6 number ये दोनों करा दिये ये दोनों हमवग दिये ये आप दो खुद कीजेगा मुझे definitely send कीजेगा 7 number descending मैंने 2 question कराया और 2 question हमवग दिया है question number 8 करा दिया place value face value complete the grid करा दिया अब आता है question number 2 question number 2 अगले exercise में करेंगे लेखिए इसमें add करना है number of balls count करके write the following numerals है write the following in number है ठीक है hope you like the video video end करने के पहले अच्छा लगा तो नाइस लिखे बैड लगा तो बैड लिखे लेकिन कमेंट कीजे पता चलेगा कि हाँ बच्चे इंट्रेस्ट ले रहे हैं कि नहीं और लाइक भी पक्का से कीज़ें गुडबाइ कर दो